Hello friends, welcome to Crazy GK Trick. दोस्तों, इस वीडियो में हाल ही में जो अभी कंप्लीट हुए हैं लोकसभा चुनाव, उनसे रिलेटेड सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम कवर करने वाले हैं। आने वाली गवर्नमेंट एग्जाम में आपको इस टॉपिक से एक या दो क्वेश्चन ज़रूर देखने को मिलेंगे, तो बस वही हमको एक दो क्वेश्चन जो है हंड्रेड परसेंट सही करके आने हैं। देखिए, लोकसभा इलेक्शन के ऊपर मैंने एक डिटेल वीडियो आपके लिए बना रखा है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो चैनल पर डला हुआ है, आप वहाँ पर जाके देख सकते हैं। इस वीडियो में हम सभी Important MCQ को कवर करने वाले हैं। लगभग 40 Important MCQ मैंने निकाले हैं जिनसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के हम लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। देखिए, पहला क्वेश्चन है, 2024 के लोकसभा चुनाव के दौरान मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे? तो फ्रेंड्स, चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन थे during 2024 Lok Sabha election? Rajiv Kumar. B answer यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। 2024 के लोकसभा चुनाव में सबसे अधिक सीटें जीतने का क्रम में निम्नलिखित पार्टियों को हमको व्यवस्थित करना है। तो BJP सबसे ज़्यादा सीट जीती है, उसके बाद में आईएनसी, थर्ड नंबर पे कौन रहा है? सपा रही है, समाजवादी पार्टी चौथे नंबर पर रही है फ्रेंड्स, चौथे नंबर पर रही है all India Trinamool Congress and पांचवें नंबर पर रही है डीएमके। तो यहाँ पर ए आंसर बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, 2019 के लोकसभा चुनाव से 2024 के लोकसभा चुनाव में मतदान प्रतिशत में कितनी प्रतिशत की कमी आई है? तो 2019 के तो 2019 के कंपैरिजन में 2024 में एक दशमलव जीरो सात प्रतिशत की कमी दर्ज की गई। A answer. अठारहवें लोकसभा चुनाव कितने चरणों में आयोजित किए गए थे? तो सात चरणों में ये आयोजित किए गए थे। 2024 के लोकसभा चुनाव में कुल मतदान प्रतिशत कितना था? काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। 2024 के लोकसभा इलेक्शन में कुल मतदान प्रतिशत कितना रहा है? 66.33%। B answer. 2024 के लोकसभा चुनाव में कितने मतदाताओं ने भाग लिया? कितने मतदाताओं ने भाग लिया फ्रेंड्स? कुल मिला के जो एलिजिबल थे वोटर वो थे 968 मिलियन, जिसमें से 642 मिलियन लोगों ने वोट किया है। 64.2 करोड़ लोगों ने वोट किया है। B answer. 2024 के लोकसभा चुनाव के संदर्भ में गठबंधन इंडिया का पूरा नाम क्या है? तो इंडिया गठबंधन का पूरा नाम क्या है यहाँ पर? Indian National Developmental Inclusive Alliance. B answer. काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा सुर्खियों में है, आने वाली एग्जाम में हंड्रेड परसेंट ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। 2024 के लोकसभा चुनाव में BJP ने कुल कितनी सीटें जीती हैं? तो BJP ने कितनी सीटें जीती हैं फ्रेंड्स? 240 सीट जीती हैं। सी आंसर। सबसे बड़ा दल जो बना है वो कौन बना है? BJP बना है। किसी भी पार्टी को पूर्ण बहुमत जो है वो नहीं मिला है अठारहवें लोकसभा इलेक्शन में।
2024 के चुनाव में सूरत निर्वाचन क्षेत्र से किस पार्टी के उम्मीदवार को बिना विरोध के निर्वाचित किया गया? तो कोई भी अपोजिशन में कैंडिडेट जो है वो नहीं खड़ा हुआ था। किस पार्टी के? BJP के। सूरत निर्वाचन क्षेत्र में BJP के उम्मीदवार के सामने कोई भी पार्टी का उम्मीदवार जो है वो नहीं खड़ा हुआ था। खड़े तो हुए थे बट उन्होंने बट उन्होंने क्या करा था, अपना पर्चा वापस ले लिया था, जिस वजह से भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार को वोटिंग से पहले ही विजेता घोषित कर दिया गया। ए आंसर। 2024 के लोकसभा चुनाव में कितनी महिलाओं ने भाग लिया? तो 31.2 करोड़ महिलाओं ने यहाँ पर वोटिंग करी है, 312 मिलियन। सी आंसर। आगे बढ़ें उससे पहले एक काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ हम डिस्कस करते हैं। जैसा कि आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ये सभी जितने भी फाउंडेशन कोर्सेस हैं, चाहे हम जीएस के अलग अलग सब्जेक्ट को लेकर डिस्कस करें, English, reasoning, maths, current affair, state GK, ये सभी कोर्सेज फ्रेंड्स आपको पचास रुपये से लेकर डेढ़ सौ रुपये की रेंज में मिल जाते हैं। कहाँ पर मिलते हैं? इसके लिए आपको crazy GK trick application download करना है। वहाँ पर आपको ये सारे कोर्सेज जो है वो मिल जाएंगे। मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, वहाँ पर क्लिक कर कर आप डाउनलोड कर सकते हैं और इस पीडीएफ को डाउनलोड करने का भी लिंक दिया हुआ है। तो बहुत ही नॉमिनल चार्जेस पर फ्रेंड्स ये सारे कोर्सेज आपके लिए अवेलेबल हैं। इन सभी कोर्सेज में आपको वीडियो लेक्चर्स, नोट्स और इसी के साथ साथ टॉपिक वाइज मॉक टेस्ट भी मिल जाते हैं, तो अच्छे से आप प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। तो इसी तरीके से हमने हर एक कोर्स को यहाँ पर डिजाइन कर रखा है। आप किसी भी कोर्स को एनरोल करेंगे आपको पढ़ने में काफ़ी मजा आने वाला है। तो एक बार crazy GK trick application download करके जरूर देखिएगा। इसके अलावा हमारी एक और एप्लीकेशन है रूट एप्लीकेशन। अगर आप फ्रेंड्स Crazy Gktrick का all in one package join करना चाहते हैं, जिसमें अभी तक का पिछले सात आठ साल में जो भी हमने आपको पढ़ाया है, जितने भी कोर्सेस हैं, जितने भी मॉक टेस्ट हैं, अगर वो सारा डेटा आप एक साथ एनरोल करना चाहते हैं तो आप ऑल इन वन पैकेज ले सकते हैं। उसमें आपको जितना भी Crazy Gktrick का अभी तक का कंटेंट है वो मिल जाता है। तो ऑल इन वन पैकेज जो है ये रूट एप्लीकेशन पे आपको मिल जाएगा। इसको लेने के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर भी आप कॉल कर सकते हैं। चलिए, 2024 के चुनाव में किस पार्टी का वोट शेयर 36.5% लगभग रहा है? किसको मिला है? देखिए 36.5% वोट भारतीय जनता पार्टी को मिला है। 2024 के चुनाव में Narendra Modi ने किस निर्वाचन क्षेत्र से जीत हासिल करी है? किस निर्वाचन क्षेत्र से? वाराणसी से। लगभग डेढ़ लाख वोट से वो जीते हैं। 2024 के लोकसभा चुनाव में समाजवादी पार्टी ने कितनी सीटें जीती हैं? तो सबसे बड़ा उलटफेर जो है वो हमको देखने को मिला उत्तर प्रदेश में। समाजवादी पार्टी ने वहां पर 37 सीट जो है वो अपने नाम करी है। कितनी? 37। और उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा दल बनकर निकला है ये समाजवादी पार्टी। 37, बी आंसर बिल्कुल यहाँ पर सही होगा। 2024 के लोकसभा चुनाव में अमेठी निर्वाचन क्षेत्र से कौन जीते हैं? कौन जीते हैं? किशोरी लाल शर्मा। इन्होंने स्मृति ईरानी को हराया है। 18वें लोकसभा चुनाव में मतदाताओं को मतदान केंद्र की जानकारी और चुनाव परिणाम के लिए चुनाव आयोग ने कौन सा ऐप लॉन्च किया था? कौन सा ऐप लॉन्च किया था? VHA app, voter helpline app. C answer. 18वें लोकसभा चुनाव में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने कुल कितनी सीटें जीती हैं? तो 99 सीट्स इन्होंने अपने नाम करी हैं। अगला क्वेश्चन लेते हैं, भारत में पहली बार लोकसभा चुनाव कब हुए थे?
तो भारत में पहली बार लोकसभा इलेक्शन कब हुए थे? 1951-52 में। ए आंसर। इनमें से किस संविधान संशोधन अधिनियम के तहत भारत की संसद और राज्य विधानमंडलों में एंग्लो इंडियन रिजर्वेशन सीटों को समाप्त कर दिया गया? किस संविधान संशोधन अधिनियम के तहत? 104वां संविधान संशोधन 2019 के तहत। बी आंसर। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। लोकसभा के कुल अधिकतम सदस्य कितने हो सकते हैं? तो लोकसभा में अधिकतम सदस्य कितने हो सकते हैं? पहले देखिए 552 थे, पर 104वां संविधान संशोधन अधिनियम 2019 के तहत दो एंग्लो समुदाय की रिजर्वेशन सीटों को खत्म कर दिया गया। उसके बाद लोकसभा के कुल अधिकतम सदस्य कितने हो गए हैं? 550 हो गए हैं। वर्तमान में लोकसभा में कितने सदस्य होते हैं? तो कितनी सीटों पर चुनाव जो है वो संपन्न होता है? 543 सीट पर होता है। इसमें एक चीज़ दिमाग में रखिएगा, स्टेट की 524 और यूनियन टेरिटरी की 19 सीटें, जिसमें स्टेट की 524 सीट और यूनियन टेरिटरी की और यूनियन टेरिटरी की 19 सीटें, कुल मिलाकर 543 सीट। किस अनुच्छेद में, आर्टिकल में लोकसभा के फॉर्मेशन और स्ट्रक्चर का वर्णन किया गया है? तो गठन और उसकी संरचना का वर्णन किया गया है आर्टिकल 81 में। आर्टिकल 330 किससे संबंधित है? तो लोकसभा में रिजर्वेशन से संबंधित है आर्टिकल 330। अगला क्वेश्चन लेते हैं, किस राज्य में लोकसभा की सबसे अधिक सीटें हैं? तो सबसे ज़्यादा लोकसभा की सीटें किस राज्य में हैं? उत्तर प्रदेश में 80 सीटें हैं। सेकंड नंबर पर महाराष्ट्र आता है जहाँ पर 48 सीटें हैं, वेस्ट बंगाल में 42 सीटें, बिहार में 40 और तमिलनाडु में 39 सीट। आगे बढ़ते हैं, केंद्र शासित प्रदेशों में सबसे अधिक लोकसभा सीटें किसके पास हैं? तो यूटी में दिल्ली जो है वहाँ पर सबसे ज़्यादा लोकसभा सीटें 7। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अनुसूचित जाति के लिए लोकसभा में कितनी सीटें आरक्षित हैं? शेड्यूल कास्ट के लिए कितनी है? 84 और एसटी के लिए कितनी है? 47 है। नेक्स्ट क्वेश्चन वही बोल रहा है, how many seats are reserved for scheduled tribes in the Lok Sabha? कितनी? 47। ए आंसर। लोकसभा का चुनाव कितने वर्षों में एक बार होता है? हर 5 वर्षों में लोकसभा का चुनाव होता है। भारतीय निर्वाचन आयोग का गठन कब हुआ था? तो Election Commission of India का गठन हुआ था 1950 में, 1950 में। भारतीय निर्वाचन आयोग के पहले अध्यक्ष कौन थे? तो सुकुमार सेन जो थे वो भारतीय निर्वाचन आयोग के पहले अध्यक्ष थे, मतलब चीफ इलेक्शन कमिश्नर। और 18वें लोकसभा इलेक्शन के दौरान चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन थे? राजीव कुमार। ठीक है, ये चीज़ भी आप दिमाग में रखिएगा। लोकसभा चुनाव के लिए न्यूनतम आयु कितनी होना चाहिए? तो लोकसभा चुनाव लड़ने के लिए जो न्यूनतम आयु होना चाहिए वो 25 ईयर होना चाहिए, 25 वर्ष। भारत में पहला लोकसभा चुनाव कितने चरणों में हुआ था? तो पहला लोकसभा चुनाव जो था वो 16 चरणों में हुआ था। और कितनी सीटों पर लड़ा गया था ये भी ध्यान रखिएगा, 489 सीटों पर चुनाव लड़ा गया था। भारत में सेकेंड लोकसभा इलेक्शन कब हुआ था? तो 1957 में हुआ था सेकेंड लोकसभा इलेक्शन। लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम representation of the people act कब पारित हुआ था? तो कब पारित हुआ था? 1951 में। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये।
वयस्क मताधिकार की उम्र पहले कितनी थी? तो पहले वोट देने का जो अधिकार था, पहले वोट देने का जो अधिकार दिया गया था वो 21 वर्ष की आयु में दिया गया था, पर इकसठवें संविधान संशोधन के बाद में 21 वर्ष की आयु को घटाकर 18 वर्ष कर दिया गया था। तो पहले 21 वर्ष थी। लोकसभा चुनाव किस प्रकार के चुनाव होते हैं? डायरेक्ट इलेक्शन होते हैं, इनडायरेक्ट इलेक्शन होते हैं, कैसे होते हैं? तो ये डायरेक्ट इलेक्शन होते हैं। राज्यसभा चुनाव किस प्रकार का चुनाव होता है? तो राज्यसभा के चुनाव जो होते हैं वो इनडायरेक्ट इलेक्शन होते हैं। भारत के पहले लोकसभा चुनाव में कुल कितनी सीटों पर चुनाव हुआ था? तो कितनी सीटों पर चुनाव हुआ था? 489 सीटों पर चुनाव हुआ था। ए आंसर। तो फ्रेंड्स यहाँ पर लोकसभा इलेक्शन से रिलेटेड सभी क्वेश्चन हमारे कंप्लीट होते हैं। आई होप आपने सारे क्वेश्चन बड़ी आसानी से सॉल्व कर लिए होंगे। तो यहाँ पर हमारा ये टॉपिक कंप्लीट होता है। अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड करना है तो आप Crazy GkTrick application download कर लीजिए, वहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा। तो आज के बस इस वीडियो में इतना ही था। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है, मेहनत अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि वीडियो कैसा लगा। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मिलते हैं फ्रेंड्स अगले वीडियो में। Till then bye bye.